Hello everyone, welcome to our YouTube channel Gpacademy. तो आज हम बात करेंगे रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग, यानी कि रासायनिक अभिक्रियाओं के वेग होते क्या हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए, रासायनिक अभिक्रिया जैसी बात है, ये तीन प्रकार की होती हैं। रासायनिक अभिक्रियाएं तीन प्रकार की होती हैं, तीव्र अभिक्रिया, अतिमंद अभिक्रिया और मंद अभिक्रिया। ये तीन प्रकार की अभिक्रिया होती हैं। तो हम इन सभी चीज़ों के बारे में जानकारी लेंगे इस वीडियो में, तो आप लोग वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले हम जान लेते हैं अभिक्रियाओं का वेग। अभिक्रिया का वेग किसे कहते हैं? किसी अभिक्रिया में इकाई समय में हुए अभिकारकों या उत्पादों की सांद्रता में परिवर्तन उस अभिक्रिया का वेग कहलाता है। यानी कि किसी भी समय में प्रोडक्ट या रिएक्टेंट में हुए परिवर्तन को ही हम क्या कहते हैं, अभिक्रिया का वेग कहते हैं, यानी कि रेट ऑफ रिएक्शन कहते हैं। चलिए, हमने अभिक्रिया को वेग को तो जान लिया। अब देख, देखते हैं जो ये अभिक्रियाओं का वेग होता है ये तीन प्रकार के होते हैं। तो चलिए हम पहले इनके पहले प्रकार को जानते हैं, यानी कि तीव्र अभिक्रिया के बारे में जानते हैं। तो चलिए उसके बारे में भी जानकारी लेते हैं। अब जान लेते हैं हम तीव्र अभिक्रिया क्या होता है, यानी कि Fast reaction. कोई भी रिएक्शन अगर हम कराते हैं, अगर वो फास्ट होता है तो उसी को कहते हैं तीव्र अभिक्रिया। तो हम जान लेते हैं तीव्र अभिक्रिया क्या होता है। कुछ रासायनिक अभिक्रियाओं का वेग इतना तीव्र होता है कि वे तत्क्षण अर्थात टेन टू के पावर माइनस थ्री सेकेंड में ही हो जाती हैं। ऐसी अभिक्रियाएं तीव्र अभिक्रियाएं कहलाती हैं। सामान्य प्रायोगिक विधियों द्वारा तीव्र अभिक्रियाओं का वेग निर्धारण करना संभव नहीं है। यानी कि जो अभिक्रिया हम कराते हैं वो अभिक्रिया इतनी तेज हो जाती है, तीव्र दिखाई नहीं देती कब अभिक्रिया पूरी होगी, कब हमने रिएक्टेंट को मिक्स किया, कब हमें प्रोडक्ट प्राप्त हो गया। हमें कुछ समझ में नहीं आता कि Fast reaction कब हो गया, तो उसी को हम कहते हैं Fast reaction. रिएक्शन तो देखिए हमने यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल भी लिए हुए हैं। देखिए, सामान्य प्रायोगिक विधियों द्वारा तीव्र अभिक्रियाओं का वेग निर्धारण नहीं संभव नहीं है। सामान्य प्रायोगिक जो भी हम सामान्य प्रयोग करते हैं उसके द्वारा हम Fast reaction को कभी परख ही नहीं सकते कि ये Fast reaction हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये केवल खास विधियों द्वारा ही इसे देखा जा सकता है या परखा जा सकता है कि ये जो तीव्र अभिक्रिया है ये तीव्र अभिक्रिया कितनी समय में हो रही है। ये तो एक नॉर्मली समय बता दिया गया है कि टेन टू के पावर माइनस थ्री सेकेंड में ही क्रिया पूर्ण हो जाती है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है सोडियम हाइड्रोक्साइड का। हम एच सी एल के साथ जब रिएक्शन कराते हैं तो हमें ये रिएक्शन मिलता है N A C L plus H two O. यानी कि ये अभिक्रिया इतनी तेज होती है कि हमें ये अभिक्रिया दिखाई नहीं देती कि ये अभिक्रिया कब हो गई। तो ये अभिक्रिया जब होती है तो हमें क्या मिलता है, N A C L plus H two O. ये अभिक्रिया इतनी फास्ट होती है, इसीलिए इसे कहते हैं Fast reaction. तो चलिए Fast reaction तो हम जान लिए। अब जानेंगे हम अतिमंद अभिक्रिया, ठीक है, उसे भी जान लेते हैं। अब हम जानेंगे अतिमंद अभिक्रिया क्या होती है। अतिमंद का मतलब ही होता है बहुत slow, यानी कि बहुत ही क्या, बहुत ही slow अभिक्रिया की अभिक्रिया होती है। तो चलिए इसे भी जान लेते हैं अभिक्रिया होती क्या है। कुछ रासायनिक अभिक्रियाओं का वेग इतना मंद होता है कि कई दिनों में भी अभिक्रियाओं के कारण कोई दर्शनीय रासायनिक परिवर्तन नहीं होता है। इस प्रकार की अभिक्रियाएं अतिमंद अभिक्रियाएं कहलाती हैं।
इस प्रकार की जो अभिक्रियाएं होती हैं वो क्या कहलाती हैं? अतिमंद अभिक्रिया कहलाती हैं। अतिमंद अभिक्रियाओं के वेग का प्रायोगिक निर्धारण न तो संभव है और न ही प्रा-, प्रासंगिक है। यानी कि इस जो इस प्रकार के रिएक्शन होते हैं इनका कोई वेग संभव नहीं होता है कि ये कितने दिन में होंगे या कितने समय लग सकता है इनको, इन रिएक्शन को होने में। तो यही है अतिमंद रिएक्शन, यानी किसी रिएक्शन को, किसी भी एलिमेंट को, यानी किसी भी कंपाउंड को हम आपस में रिएक्शन करा रहे हैं, अगर उनको, उन रिएक्शन को कई ज़्यादा दिनों तक लग रहा है, बहुत ज़्यादा समय लग रहा है, तो उसे हम क्या कहते हैं? अतिमंद अभिक्रिया कहते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है लोहे पर जंग लगना। अगर लोहे पे जंग लग रहा है तो वो कितना धीरे धीरे रिएक्शन उस पर होता है, लोहे पे जंग धीरे धीरे लगता है, तो उसी को हम कहते हैं अतिमंद अभिक्रिया। जिस अभिक्रिया को होने में समय लगे, यानी कि एक दिन लगे, दो दिन लगे, साल भर लगे, एक महीने लगे, उसी को हम कहते हैं अतिमंद अभिक्रिया। जैसे कि देखिए H two plus half O two, यानी कि जल को भी बनने में बहुत ज़्यादा समय लगता है, तो उसे भी हम कहते हैं अतिमंद अभिक्रिया। तो जल भी हमारा बहुत धीरे धीरे बनता है, बहुत धीरे धीरे प्रोसेस से बनता है, तो इसीलिए इसे कहते हैं हम, ये क्या है? अतिमंद अभिक्रिया है। ठीक है, इसके बाद हम जान लेते हैं मंद अभिक्रिया क्या होती है। देखिए हमने अतिमंद अभिक्रिया के बारे में जान लिया। अतिमंद का मतलब बहुत ज़्यादा मंद, मंद से भी मंद, मतलब मंद का मतलब होता है स्लो, स्लो से भी ज़्यादा स्लो जो अभिक्रिया होती है उसी को हम कहते हैं अतिमंद। लेकिन ये क्या है? मंद अभिक्रिया, यानी कि स्लो रिएक्शन। अब ये स्लो रिएक्शन क्या होता है इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। कई ऐसी अभिक्रियाएं हैं जो मंद गति से होती हैं तथा उनका वेग साधारण प्रायोगिक विधियों द्वारा सरलता से निर्धारित किया जा सकता है। ऐसी अभिक्रियाएं मंद अभिक्रियाएं कहलाती हैं। मतलब कुछ ऐसी रिएक्शंस भी होते हैं, कुछ ऐसी अभिक्रियाएं भी होती हैं जिनका हम रिएक्शन कराते वक्त उनके समय को परख सकते हैं अच्छी तरीके से कि ये कितने समय में ये रिएक्शन होता है, यानी कि इनका टाइम फिक्स होता है, इतने समय में ये रिएक्शन कर लेंगे। ठीक है, तो जिसे हम कहते हैं क्या? मंद अभिक्रिया, यानी कि स्लो रिएक्शन। स्लो रिएक्शन क्या होता है कि कई थोड़ा बहुत समय लगता है, इसमें घंटे दो घंटे का समय लगता है, उसी को हम कहते हैं स्लो रिएक्शन। जैसे कि ammonium nitrate, N H four N O two, N H four N O two क्या है? Ammonium nitrate. Ammonium nitrate room temperature पे ही रिएक्शन कर लेता है, तो रूम टेम्परेचर पर रिएक्शन करने के बाद क्या मिलता है? N two plus two H two O. इस अभिक्रिया को करने में थोड़ा वक्त लगता है, इसलिए हम कहते हैं इसे मंद अभिक्रिया, यानी कि स्लो रिएक्शन। तो ये होते हैं रिएक्शन के तीन प्रकार। तीनों प्रकार याद रखें कि अभिक्रिया की कौन से प्रकार कब हो रही है। जैसे देखिए पहले क्या था? Fast reaction. Fast reaction मतलब बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाता है, ten to power minus three second में ही और रिएक्शन जो है कंप्लीट हो जाती है, तो हो गया हमारा Fast reaction. और उसके बाद आया मंद रिएक्शन, मतलब अति मंद, वेरी स्लो रिएक्शन आ गया हमारे पास, जो कि बहुत दिनों के बाद होते हैं, जैसे कि लोहे में जंग लगना, जंग लग रहा है लोहे में तो मतलब धीरे धीरे लग रहा है उसमें जंग, तो उसका क्या होता है? वो अति मंद अभिक्रिया हो गई। उसके बाद मंद अभिक्रिया यानी कि slow reaction. Slow slow reaction क्या होता है कि कुछ क्षण, कुछ मिनट, कुछ घंटे उसमें लगते हैं जिससे वो रिएक्शन कंप्लीट हो जाती है। तो यही थी आज की हमारी वीडियो। तो उम्मीद करते हैं आपको ये सारी अभिक्रियाओं के वेग समझ में आ गए होंगे। हम मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।